हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the teacher exam में। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो दोस्तों हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में जो कि यहाँ पे सिद्धार्थ विश्वविद्यालय की तरफ से निकल के आया अपडेट। और यहाँ पे जो रेट का रिजल्ट है वो घोषित कर दिया गया, यानी यहाँ पे जो research eligibility test PhD के लिए कंडक्ट कराया गया था entrance exam का, वो रिजल्ट यहाँ पे घोषित कर दिया गया है। तो यहाँ पे जो रिजल्ट वो पहले ही घोषित किया जा चुका है और यहाँ पे जो भी आपके उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उन्हें हम देखेंगे। और ये जो रिजल्ट्स है वो लग, आपके जितने भी सब्जेक्ट्स का entrance exam का रिजल्ट है सभी का यहाँ पे रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया है। तो ये जो रिजल्ट है वो आपके ईमेल के माध्यम से आपको इन्फॉर्म भी किया गया होगा। बाकी यहाँ पे इसके Official Site पे आपके रोल नंबर्स की जो लिस्ट है पब्लिश कर दी गई है, तो आप उन्हें वहाँ से अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। साथ यहाँ पे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं interview के समय और interview की डेट कब है यहाँ पे, ये भी आगे हम डिस्कस करेंगे। तो लगभग आपकी जो कंप्लीट जानकारी है इस interview के प्रोसेस में वो हम यहाँ पे आपको देने वाले हैं। तो हम चलेंगे, लेकिन चलने से पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दोस्तों जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बाकी अगर आपका हाल ही में कहीं पे PhD interview लगा हुआ है तो आप हमारे course ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी टीम के द्वारा आपके research इंटरेस्ट के अनुसार एक बेहतरीन research प्रपोजल या फिर टॉपिक सजेस्ट किया जाएगा जो कि प्रेजेंट करके सिलेक्शन ले पाएंगे। हम यहाँ पे चलेंगे आपकी Official Site पे और वहीं से जो भी आपके पॉइंट्स उनको डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको Official Site का लिंक नहीं पता, डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। ये Siddharth University जो कि आपको कपिल, कपिलवस्तु सिद्धार्थनगर उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगी और बहुत ही बेहतरीन आपकी एक ये स्टेट यूनिवर्सिटी है। यहाँ पे जो आपका रिजल्ट पब्लिश किया गया है, आप यहाँ पे एडमिशन में देखेंगे शोध पात्रता परीक्षा यानी रेट, यहाँ पे क्लिक करना है आपको। जो यहाँ पे आवेदन पत्र मांगे गए थे वो आपके यहाँ पे तेईस एंड चौबीस के लिए आवेदन पत्र मांगे गए थे। इसके साथ यहाँ पे एक ये अधिसूचना आपके यहाँ पे पब्लिश की गई है जो कि यहाँ पे हम देखेंगे। यहाँ पे बताया गया कि रेट 2023-24 के लिए यहाँ पे लिखित परीक्षा का आयोजन किया गया था बाईस छः दो हज़ार चौबीस को, और यहाँ पे जो आपकी परीक्षा है वो संपन्न हो गई थी बाईस छः दो हज़ार चौबीस को शाम चार बजे, जो इनकी कुंजी है वो भी यहाँ पे अपलोड कर दी गई थी। और यहाँ पे छब्बीस छः दो हज़ार चौबीस तक जो भी आपत्तियाँ थी उनका निस्तारण किया गया था। बाकी यहाँ पे आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो अट्ठाईस छः दो हज़ार चौबीस को पब्लिश कर दिया गया था। इसके यहाँ पे इस नोटिस में ये बताया गया कि यहाँ पे जो भी research entrance test में जिन जो कैंडिडेट्स अपेयर हैं और जो यहाँ पे रेट एग्जामटेड थे, यानी जिन कैंडिडेट्स के पास यहाँ पे नेट और जेआरएफ था, उनकी बात यहाँ पे हो रही है। तो यहाँ पे सभी कैंडिडेट्स की जो लिस्ट है वो पब्लिश कर दी गई है, जो कैंडिडेट्स यहाँ पे रेट क्वालिफाई कर पाए हैं वो, और जो कैंडिडेट्स एग्जामटेड हैं। तो यहाँ पे उन कैंडिडेट्स को कॉल किया जाएगा interview के लिए, या फिर उनके लिए कॉल जो जिन कैंडिडेट्स को interview के लिए कॉल किया जाएगा उनकी लिस्ट पब्लिश की जा चुकी है। तो कौन से कैंडिडेट्स हैं वो आगे हम अभी देखेंगे। बाकी सभी सब्जेक्ट्स यहाँ पे रिजल्ट आपके पब्लिश किए गए हैं। इसके साथ यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ पे जो आपके अन्य पॉइंट्स हैं कि आपका interview कब कंडक्ट कराया जाएगा। देखिए ये यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा माह जुलाई 2024 के द्वितीय एवं तृतीय सप्ताह में, यानी इसी मंथ में ये आपके यहाँ पे द्वितीय या तृतीय सप्ताह में कंडक्ट कराया जा सकता है। इसका मतलब ये है कि ये पंद्रह से जो पंद्रह जुलाई है उसके बाद आपका interview की जो डेट है यहाँ पे आनी स्टार्ट हो जाएंगी। और यहाँ पे अलग अलग डिपार्टमेंट्स के यहाँ पे शायद अलग अलग डेट्स आएंगी, चूँकि यहाँ पे एक ही दिन सभी आपका जो interview कंडक्ट नहीं होंगे।
यहाँ पे अलग अलग डिपार्टमेंट्स के अनुसार आपकी डेट्स आने वाली हैं, तो आप अपने जो डेट्स वो चेक कर सकते हैं और उसमें अपना interview दे पाएंगे। इसके साथ यहाँ पे ये भी बताया गया कि अगर आपने कुछ गलत फॉर्म भरा होगा तो आपका जो अभ्यर्थन है यानी आपका जो रिजल्ट है वो कैंसिल कर दिया जाएगा और आपका एडमिशन भी यहाँ पे कैंसिल कर दिया जाएगा। तो ये यहाँ पे बताया गया, ये अट्ठाईस छः दो हज़ार चौबीस का आपका नोटिस है जो कि यहाँ पे पब्लिश किया गया। तो ये आपकी अधिसूचना है। इसके साथ यहाँ पे अगर हम बात करें आपके रिजल्ट्स के बारे में तो ये आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे एडमिशन पे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा जहाँ पे अगर आपकी किसी प्रकार की क्वेरी है तो यहाँ पे नंबर ईमेल आईडी दी गई, इन पे कॉल और ईमेल कर सकते हैं। यहाँ पे ये phd ब्रोशर दिया गया है जो मैंने पहले ही अपने वीडियो में इसे कवर किया है। इसके साथ यहाँ पे ऑर्डिनेंस है, ये phd का फीस स्ट्रक्चर, एडमिट कार्ड है, ये यहाँ पे रिजल्ट दिया गया है। तो अगर आप यहाँ पे अगर आप रिजल्ट देखना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके साथ यहाँ पे ये पॉइंट्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये पॉइंट यहाँ पे बताया गया कि जिन कैंडिडेट्स को यहाँ पे शोध पात्रता परीक्षा से छूट मिली है उन कैंडिडेट्स के पास सर्टिफिकेट्स होना चाहिए। सर्टिफिकेट्स का मतलब है अगर आपने यहाँ पे नेट या जेआरएफ की कैटेगरी में एप्लीकेशन फॉर्म भरा है यानी एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में फॉर्म भरा है तो ये आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी आपको यहाँ पे छूट मिलेगी। अगर आप ये अपना सर्टिफिकेट प्रेजेंट नहीं कर पाएंगे तो आपका जो एडमिशन है वो कैंसिल किया जाएगा, ये यहाँ पे बताया गया है। इसके साथ यहाँ पे हम रिजल्ट पे क्लिक कर लेंगे और जो रिजल्ट्स हैं उन्हें हम देखेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे ये रिजल्ट्स आपके पब्लिश किए गए हैं। इसमें आपके एंशिएंट हिस्ट्री है, बॉटनी है, बायोटेक्नोलॉजी है, केमिस्ट्री है, कॉमर्स है, डिफेंस स्टडीज़ है, इकोनॉमिक्स है, education है, इंग्लिश है, ज्योग्राफी है, hindi है, होम साइंस है, हिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, मैनेजमेंट स्टडीज़ है, फिजिक्स है, साइकोलॉजी है, पॉलिटिकल साइंस है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, संस्कृत है, सोशोलॉजी है, टीचर education है, उर्दू एंड जूलॉजी है। तो ये आपके यहाँ पे लगभग सभी सब्जेक्ट्स के जो रिजल्ट हैं पब्लिश किए जा चुके हैं। ये यहाँ पे बताया गया रेट रिजल्ट दो हज़ार तेईस चौबीस, list of candidates eligible for interview. तो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, जैसे हम यहाँ पे एक कोई लिस्ट ओपन करेंगे तो जैसे हम यहाँ पे ये लिस्ट ओपन कर ले रहे हैं तो यहाँ पे ये जो रोल नंबर्स दिए गए हैं ये कैंडिडेट्स को कॉल किया गया interview के लिए। अगर आपके रोल नंबर ये हैं, किसी में से आपका एक रोल नंबर ये आ रहा है तो आप interview के लिए अपनी प्रिपरेशन कीजिए, यहाँ पे आपको interview में अपेयर होना है। ऐसे आप यहाँ पे चेक करेंगे, ये आपके सभी सब्जेक्ट्स के जो रिजल्ट्स हैं दिए गए हैं, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। आप और सपोज डेट की आप यहाँ पे हिस्ट्री का कोई रिजल्ट आप देखते हैं तो यहाँ पे जो भी हिस्ट्री में जितने भी रोल नंबर्स हैं, यानी जितने भी कैंडिडेट्स इस इंटर एग्जाम को क्वालिफाई किए हैं और जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे एग्जाम्प्टेड कैटेगरी में हैं, उन सभी कैंडिडेट्स को यहाँ पे कॉल किया गया है, ये यहाँ पे बताया गया। तो आप इसे यहाँ से इन रोल नंबर्स को चेक कर सकते हैं और अपनी ईमेल भी चेक कर पाएंगे जहाँ पे ये रिजल्ट दिए गए हैं। इसके साथ यहाँ पे ये देखेंगे तो आपकी केमिस्ट्री के हैं, ये आपके यहाँ पे जो एंशिएंट हिस्ट्री है उसके सब्जेक्ट के रोल नंबर हैं, तो ऐसे आप यहाँ इन्हें से चेक कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें यहाँ पे आपके अन्य पॉइंट्स के बारे में कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं और उन पॉइंट्स के बारे में, तो देखिए ये यहाँ पे इन्फॉर्मेशन ब्रोशर है जो कि यहाँ पे इसे हम थोड़ा सा देखेंगे, इसमें कुछ आपको पॉइंट्स हम बताएंगे, उसके बाद हम आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं हम बताएंगे। तो देखिए यहाँ पे जो आवेदन पत्र मांगे गए थे छः सौ इक्यानवे सीट्स के लिए आवेदन पत्र मांगे गए थे, काफ़ी ज़्यादा सीट्स यहाँ पे थी।
और ये आपके लिए एक बेहतरीन मौका है यहाँ पे एडमिशन लेने का। अगर आपको यहाँ पे कॉल किया गया interview के लिए तो आप यहाँ पे इन, इस interview में ज़रूर अपेयर होइएगा और आप बाकी जो भी आप अपनी प्रिपरेशन है उसे करके यहाँ पे अपेयर होइएगा और आप यहाँ पे एक बेहतरीन interview दे के सिलेक्शन ले सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स क्या ले जाने हैं वो हम अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे आप आएंगे पॉइंट नंबर दस पे बताया गया है कि यहाँ पे जब आपकी शोध पात्रता परीक्षा कंडक्ट करा ली जाएगी, जो भी कैंडिडेट्स उसमें नंबर्स ले आएंगे, जो क्वालिफाई कर जाएंगे, उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे interview में अपेयर होना है। जो रिजल्ट्स की जानकारी है वो आपके यहाँ पे ईमेल पते के माध्यम से दी जाएगी। साथ ही यहाँ पे जो Official Site है वो भी यहाँ पे उसे पब्लिश, साथ यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स साक्षात्कार में यहाँ पे अपेयर होंगे उनकी जो लिस्ट है वो भी यहाँ पे Official Site पर बता दी जाएगी। अब यहाँ पे देखेंगे ये पॉइंट बताया गया कि साक्षात्कार हेतु निर्धारित तिथि पर अभ्यर्थियों को अपने समस्त मूल प्रमाण पत्र यानी यहाँ पे आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ये सब आपको यहाँ पे ले जाने हैं। इसके साथ उपस्थित होना होगा। निर्धारित तिथि पर उपस्थित न होने पर साक्षात्कार हेतु पुनः अवसर प्रदान नहीं किया जाएगा, जिसकी समस्त जिम्मेदारी अभ्यर्थी की स्वयं होगी। तो यहाँ पे जो भी आपके, अब देखिए यहाँ पे आपको अपेयर होने के लिए जो भी आपके पास क्वालिफाइंग सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं ओरिजिनल, मैं आपको यहाँ पे बता दूं जो भी आपके यहाँ पे टेंथ से लेके और पोस्ट ग्रेजुएशन तक जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं वो यहाँ पे आपको लेके जाना है। अभी हम इस पर नया पेज ओपन कर लेंगे और वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। साथ ही यहाँ पे ये बताया गया है कि जो भी आपके अंक पत्र हैं, प्रमाण पत्र हैं, ये सभी आपको वहाँ पे प्रस्तुत करना रहेगा। और जो भी यहाँ पे शोधार्थी हो समय समय पर विश्वविद्यालय अथवा राज्य सरकार द्वारा संशोधित नियम है वो परिनियम यहाँ पे लागू होंगे। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा सादा पेज है, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। देखिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स हम में आपको क्या क्या ले जाना है। डॉक्यूमेंट्स में जो भी आपने अभी एप्लीकेशन फॉर्म भरा है यूनिवर्सिटी का, अगर आपने entrance exam दिया था और उसमें जो भी रिजल्ट आया उसको आपको ले जाना है, जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा है उसे आपको ले जाना है, ये सब आपके पास ओरिजिनल होने चाहिए। अब इसके बाद आपके पास आएंगे यहाँ पे qualifying supporting documents. Qualifying supporting documents में आपको टेंथ से लेके और पीजी तक ये आपको यहाँ पे सभी डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। और इसके बाद यहाँ पे आपके एडिशनल सर्टिफिकेट्स आते हैं। एडिशनल सर्टिफिकेट्स में अगर आपने यहाँ पे नेट जेआरएफ कैटेगरी यानी एग्जेम्प्टेड कैटेगरी के लिए यहाँ पे आपने क्लेम किया है तो आपके पास नेट या फिर जेआरएफ का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। साथ यहाँ पे आप अगर आते हैं रिजर्व कैटेगरी से, अगर आपने यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी से आते हैं और उसमें आपने अपनी कैटेगरी अप्लाई की है, जैसे कि आप S C S T O B C या ई डब्ल्यू एस हैं तो आपके पास ई डब्ल्यू एस हैं तो आपके पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट्स होना चाहिए, या फिर यहाँ पे अगर आप एस सी एस टी हैं तो उसका आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप ओ बी सी हैं तो उसका भी आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो अब यहाँ पे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हो गए, या एक तो आपका यहाँ पे जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा तो वो आपके पास होना चाहिए। रिजल्ट्स अगर आपके पास है, यानी अगर आपने पेपर दिया है तो आपके पास रिजल्ट्स की एक फोटो कॉपी होनी चाहिए। साथ यहाँ पे क्वालिफाइंग जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं टेंथ से लेके और पीजी तक यानी पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल तक जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी आपके सभी ओरिजिनल होने चाहिए। साथ ही आप इनकी एक एक या दो दो फोटो कॉपी जरूर करा लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे और फोटो कॉपी भी सबमिट की जाएंगी। इसके साथ यहाँ पे एडिशनल सर्टिफिकेट्स में जैसे अगर आप यहाँ पे नेट जेआरएफ यानी एग्जाम्प्टेड कैटेगरी में अगर आपने फॉर्म भरा होगा तो आपके पास नेट जेआरएफ सर्टिफिकेट होना चाहिए। और अगर आप रिजर्वेशन का लाभ ले रहे हैं तो आपके पास ये जो भी कैटेगरी सर्टिफिकेट्स हैं वो भी होने चाहिए। साथ ही यहाँ पे अगर आप वहाँ पे कुछ पॉइंट्स इनकम सर्टिफिकेट का मेंशन किया गया तो इनकम सर्टिफिकेट भी आप ले लीजिएगा। और बाकी यहाँ पे ओरिजिनल आईडी ले लीजिएगा, जैसे कि आपके पास आधार होगा, वोटर आईडी कार्ड होगा, तो ये भी आप यहाँ पे लेकर ज़रूर जाइएगा। तो अब यहाँ पे लगभग आपके सभी डॉक्यूमेंट्स हो गए। इसके साथ यहाँ पे एक अन्य इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जो रह जाता है वो आपके यहाँ है फोटो फोटो। तो ये आपके पास पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होनी चाहिए और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो यहाँ पे कितने होनी चाहिए ये यहाँ पे नहीं बताया गया, लेकिन आप मिनिमम यहाँ पे कम से कम आठ फ़ोटो ज़रूर ले लीजिएगा। कितने सबमिट होंगे ये यहाँ पे नहीं है, लेकिन यहाँ पे मिनिमम आप आठ फ़ोटो लेकर ज़रूर जाइएगा। जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म में अपलोड किए वो फ़ोटो ले लीजिएगा, या फिर अगर आपने नहीं बनवाई है तो भी आप यहाँ ले जा सकते हैं। तो ये आपके पास होनी चाहिए। तो अब आपके यहाँ पे पास डॉक्यूमेंट्स लगभग हो गए। अब देखिए यहाँ पे इन डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपके पास एक जो अन्य डॉक्यूमेंट्स होना कंपलसरी है वो आपके पास होना चाहिए research प्रपोजल। देखिए यहाँ पे किसी नोटिफिकेशन में यहाँ या फिर यहाँ पे कुछ भी ऐसा मेंशन नहीं किया गया कि आपके पास research प्रपोजल होना चाहिए, लेकिन देखिए यहाँ पे कहीं भी आप PhD इंटरव्यू देने जाएंगे तो वहाँ पे जो इंटरव्यू होता है वो आपके यहाँ पे रिसर्च इंटरेस्ट एरिया पे ही होता है। और रिसर्च इंटरेस्ट एरिया का मतलब है कि आप एक अपने रिसर्च इंटरेस्ट के अनुसार एक research प्रपोजल ले जाते हैं, जो कि वहाँ पे एक इंटरव्यू के समय आपके पास वहाँ पे टीम बैठेगी, जो भी यहाँ पे पैनल बैठता है उसमें चार मेंबर, पाँच मेंबर, छः मेंबर, जितने भी मेंबर होंगे वो मेंबर यहाँ पे बैठेंगे और आपको यहाँ पे एक पीपीटी के माध्यम से यहाँ पे प्रेजेंटेशन देना रहता है। तो यहाँ पे आपको एक research प्रपोजल भी आवश्यकता लगेगी। देख लीजिएगा, अगर आपकी ईमेल में कुछ वैसा मेंशन किया गया कि आप research प्रपोजल लेके आइए तो आप research प्रपोजल ज़रूर लेके जाइए, लेकिन अगर मेंशन नहीं किया गया है कि research प्रपोजल लेके आइए, लेकिन तब भी आप ज़रूर लेके जाइए, क्योंकि यहाँ पे PhD का इंटरव्यू जो है वो बिना research प्रपोजल कहीं पर नहीं होता है। इस बात का आप खास ख्याल रखिए। बाकी कहीं कहीं यूनिवर्सिटीज़ में कुछ नियम होते हैं जहाँ पे कोर्स वर्क के बाद अपना आप टॉपिक वॉपिक सबमिट करते हैं, लेकिन यहाँ पे आपके पास कुछ हाथ में यानी वहाँ पे आपको प्रेजेंट करने के लिए एक research प्रपोजल होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे अगर आप research प्रपोजल नहीं बना पा रहे हैं तो आप हमारे जो सर्विसेज हैं उन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी टीम के द्वारा आपके रिसर्च इंटरेस्ट के अनुसार एक बेहतरीन research प्रपोजल प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि आप प्रेजेंट करके सिलेक्शन ले सकते हैं। बाकी यहाँ पे इंटरव्यू के समय आपको मैंने डॉक्यूमेंट्स और क्या क्या ले जाने हैं सब मैंने आपको बता दिया। बाकी यहाँ पे अन्य पॉइंट्स भी दिए गए हैं, आप उनको यहाँ चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे लगभग सभी पॉइंट्स बताए गए हैं और यहाँ पे जब आपका एक ईमेल मिलेगा तो वहाँ पे ईमेल पे भी आपकी सारी जानकारी दे दी गई होगी, जहाँ पे बताया जाएगा कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स और बाकी वहाँ पे आपकी ईमेल में बता दिया जाएगा। और यहाँ पे अभी संभवतः यहाँ पे एक और नोटिस पब्लिश की जाएगी, जिसमें यहाँ पे जब आपकी इंटरव्यू की जो डेट्स हैं वो मेंशन की जाएंगी। इंटरव्यू की डेट्स का मतलब कि यहाँ पे इन इन सब्जेक्ट्स का इंटरव्यू इन इन डेट्स में कंडक्ट कराया जाएगा। तो जब ये डेट्स पब्लिश की जाएंगी अलग अलग सब्जेक्ट की, तो यहाँ पे उसमें आपको बताया जाएगा कि यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट्स या फिर ये research प्रपोजल लाना है। लेकिन फ़िलहाल आप अपनी प्रिपरेशन रखिए, अगर वहाँ पे नहीं मांगा गया तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ में मांगा जाता है। मैं फिर से आपको बता रहा हूँ कि रिसर्च प्रपोजल जो है मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ में PhD इंटरव्यू में मांगा जाता है, तो आप इसे ज़रूर ले लीजिएगा। बाकी मैंने आपको क्वालिफाइंग सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो भी थे, जो भी यहाँ पे लग सकते हो, मैंने आपको सभी बता दिए, इतनी आपको लगभग ले जाने हैं। और बाकी यहाँ पे आप अगर आपके पास कुछ स्पेशल है, जैसे कि आप डिसेबिलिटी हैं या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से आते हैं, तो आप वो भी अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाइएगा, क्योंकि वो आपको प्रूव करना रहेगा। जो भी आपने क्लेम एप्लीकेशन फॉर्म में किए हैं वो आपको प्रूव करने के लिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। फिर से मैं आपको बता दूं, यहाँ पे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं, ये आपको यहाँ पे ले जाने हैं। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ आप फोटो कॉपी ज़रूर ले जाइएगा, क्योंकि वहाँ पे फोटो कॉपी सबमिट होंगी, आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई किए जाएंगे। तो ये आपके यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स से रिलेटेड पॉइंट्स हो जाते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने आपको जो पॉइंट्स थे PhD इंटरव्यू में क्या-क्या आपके होंगे वो मैंने आपको सभी बता दिए हैं, तो आप यहाँ यहाँ से चेक कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे मैं अगर आपको बताऊँ कि अगर आप मेरे course ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो आप ये मेरी Official Site है, यहाँ पे हमारी सर्विसेज दी गई हैं। यहाँ पे हम आपको रिसर्च प्रपोजल प्रोवाइड कराएंगे, टॉपिक सजेशन अगर आप नहीं अपना PhD का टॉपिक सेलेक्ट कर पा रहे हैं तो वो भी हम आपको यहाँ पे बताएंगे। dissertation है, PhD PYQ है, ये सब हमारे course हैं, इन्हें आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आप क्लिक करके जब इस पर आप क्लिक करते हैं तो हमारी जो सर्विसेज हैं ओपन हो जाती हैं और यहाँ पे ये आप ज्वाइन नाउ पे क्लिक करके इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये दोस्तों आपका सिद्धार्थनगर यूनिवर्सिटी की तरफ से एक इंपॉर्टेंट अपडेट था, जो कि यहाँ पे आपके रिजल्ट जो है रेट के पब्लिश कर दिए गए हैं। बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स नहीं हैं, आप किसी भी रिजल्ट को देखेंगे यहाँ पे आपके लिए एक बेहतरीन मौका है। आप जितना अच्छा परफॉर्मेंस कर जाएंगे यहाँ पे इस इंटरव्यू में, या फिर यहाँ पे जो भी आपके इंटरव्यू के लिए साक्षात्कार के लिए बुलाया गया, यहाँ पे अगर आप अच्छा परफॉर्मेंस कर जाएंगे तो आप इस यूनिवर्सिटी में ईजिली एडमिशन ले सकते हैं। और यूनिवर्सिटी भी आपकी काफ़ी बेहतरीन है, जो कि एक स्टेट यूनिवर्सिटी है, आपको ये सिद्धार्थनगर उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगी। तो इस नोटिफिकेशन में और इस इंपॉर्टेंट अपडेट्स में बस इतना ही। वीडियो को हम समाप्त करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दोस्तों जरूर प्रेस कर लीजिए, जिससे कि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मिलेंगे दोस्तों ऐसे ही अन्य इंपॉर्टेंट अपडेट्स के साथ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।